हलो फ्रेंड्स पून रिनों आपड़ी रे मुँआ अपनों को सानु जाय रे मुँआ अपनों को देखुची एयर लेजर लाइट सो तोड़ा बली यत्रा पुड़े रहा हूँची वो धर्ती जिसने अनेक सामराज्यों का उत्धान और पतन देखा है और जहां अनेक शूरवीरों का रत बहा है वो धर्ती जो हमारी सांस्कृतिक विरासत का जेवन्तु दाहरन है जहां हर भूण पर इतिहास वजा है और अनेक कलाओं का वास है ये वो सम्हेता है जिसने प्रकृती की अनेक आपदाओं का द्रता पूर्वक सामना किया है किन्तु फिर भी एक सुदर पूल की तरह सदाख खेलती रही है ये धर्ती है औरे साथ अतुल्य भारत की आत्मा मुझे याद नहीं कि मेरा जर्म कब हुआ और मुझे विश्वास है कि मैं किसी योधा की तलवार से उठी जिंगारी सिर्थ पन्ना हुआ मैं आकनी हूँ वही जिसे देश प्रीमियों ने फ्रानों की आहुती देकर पुरित्र किया और जिसे ओडिसा की महान संतानों ने अपने हुर्दे में जीवित रखा ओडिसा एक ऐसा दिवे पुखन जिसका इतिहास देखो तो इतिहास नहीं साहस और पराक्रम की गौरब का था है ओडिसा को जीतने मौले आये मुगल आये वराठा आये पर हार जीत के परे ओडिसा सदा ही अदम ने रहा फिर एक समय ऐसा आया जब राज्यों पर राज्य निकलता उपने वेशवात का अजगर ओडिसा के खोर्धा गड़ तक आपोचा खोर्धा के महराज मुकंद देव त्वितिये अभी भालत थे और उनके दिवान और मंत्री जोई राजगुरू के कंथों पर शासंग का भार था इस इंडिया कंपणी ने राज्य पर अभिकार मांका तो जोई राजगुरू ने उन्हें युद्ध की चुनों देए सन अठारा सो चार साथ हजार अंग्रेज सैनिकों के सामने मुठी भर पाई को युद्धा निर्भायता था कवच पहने खड़े थे अंग्रेजों की जीत निश्चित थे और हार्वे से पहले रणधीरों ने ऐसा समण मचाया कि रणचंडी हर्शित को ना चुठी मात्र पुम्मी ने आचल पहला कर इक एक सबूत का बलिदान स्विकार किया अंग्रेजों ने जोई राजगुरु पर मकदमा चलाकर निर्मम्ता से उनका वद कर दिया अब इस इंडिया कमपनी के अधीन था पूरे प्राची को निराशाव और संशे की काली चाया ने थाकर ने पाइको कुलगॉरु बॉक्सी जगवन्दु अपने महान प्रोरुजों के बुन्य प्रताप को कैसे दूल में मिलने दे सकते थे अठारा सो सत्रा में सबल खुजाए फड़क उठी इंड्र के बज्र में कमपन हो काला आकाश कड़ती बिजनियों से धवल हो उठा देजस्री पाइको खड़ग अपनी मयान से पाहर आई और सरदार बॉक्सी ने पहले स्वतंत्रता संग्राम का शंक नात किया पिंडी की बाहुगोलेंद्र और कुर्तिबासा पाटसाहनी जैसे अनेक रवाँपरों को साथ ले सरदार बॉक्सी ने छापमार युद्ध की योजना वहाए खुमुसर के बंद्र आदिवासी भी साथ आमिले सभी सुनुआ वो साई कच्चतल की तरह जंगल से निकल निकल कर अंग्रेजों के दफ्तरों, खुधामों, खवनों और खजानों पर खाबा दो पाईको वित्रों की प्रोधादनी में शत्रू धवज भस्म होने रगा उसी दोरां पारणखे मुंडी में सोरा वित्रों हुआ पणापुर, नयागड़, दसपल्ला में क्रांती के प्रखर सुप सुनाई पढ़े केंदु जहर के खुईया सर्दारों ने तर्वारे था पूरे दस वर्षों तक सर्दार बॉक्सी प्रतिकूल परिस्थितियों से हारे बिना लड़ते रहे फिर एक दिन उन्हें धोखे से बंदी बना लिया गया पर क्रांती की आग अब दावनल बन चुकी थी जिसे वीर सुरेंद्र साई जैसे राष्ट्र भक्तों ने जलाए रखा वीर सुरेंद्र साई के साथ घेस गाउं के जमिंदार मादो सिंग, भक्ते सिंग और उनके पूरे परिवार में जन्द भूमी का रिण अपने प्रांव दे कर उठाए काला हन्डी के रिंदो माचिक और कॉरापुट के लक्ष्मन नाइक ने जीते जी अंग्रेजों की तलवार को जंग नहीं लगने दिया देश भक्त बलिदान के उंचे से उंचे की रतिमान स्थापित कर रहे थे तो अंग्रेज सरकार खूरता और भीचता की गहरी खाई में उतरती जा रहे थी अंग्रेजों की पैशाचिक प्यास जब योथाओं के रख से ना बुझी तो उन्होंने निर्दोष जैनता को अपना निशाना बनाया कभी एमको सिमको मैदान में निहत्थे आदिवासियों पर गोलियों की बोचार की तो कभी इरम में शान्ती पूर्ण प्रटशन करते लोगों का संधार किया इन रक्त तीर्थों पर बेकसूर लोगों की चीखें जैसे आज भी हवा में ठहरी हुई हैं लेकिन ऐसी अंगिनत चीखकारों और पुकारों की बीच जब बालत बाजी राउता की मासूम आवास सुनाई देती है तो आद्मा में शूल साउधर जाता है अंग्रेस पुलिस कर्मियों में कुछ ब्रदर्शन कारियों की हत्या करती थी जना ख्रोश से बचने के लिए छुपते छुपाते जब वे लोग निलकंठ पूर खाट पहुचे लिए तो उनका रास्ता एक नन्हे नाविक ने रोप लिया बहुत धंकाने पर भी जब बारा साल के बाजी राउतर का संकल्ब ना तूटा तो एक मिष्ठु रंग्रेज ने दहता हुआ अंगारा कोमल से सीने में उतार दिया अंतिमक्षणों में भी बाजी राउतर अपने साथियों को चेता था काल का कराल सर उतकल जननी की संतानों को यूही निगलता रहा समय बीता सधी बतली पर उड़िया समाज धीरच खोए बिना देश पर अपना सर्वस्वत ने उच्छावर करता ही गया बागा जोतिन जैसे विलक्षण वीरों ने सुतंतरता संग्राम में नए प्राण होंगे नेताजी सुभाश चंद्रबोज जैसे महा मानवों ने उड़िसा की कोख को धमने किया पंच शखान, पंडित गोपबंधु दास, पंडित नीलकंठ दास, पंडित गोधवारिस मिस्रा, आचार्ज हरीहर दास और पंडित गुपासंधु मिस्रा नवग्रामती के अग्रदूद बने तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हे आजादी दोका जब नेताजी ने महा आहमान किया, तो लखमी इंदरापांडा, पीरपात्रा, प्रज मोहन पठनाईग, और सोमनाथ पानिग्रही जैसे अंगिनत जोशीले जवान, आजाद हिंद वोज के जावास सिपाही बने वही दूसरी ओर, मधुसुदन दास, पारणा महाराजा, हरे कृष्ण महाताब, रमा देवी, मालती देवी, अन्न पूर्ना देवी, पार्बती गीरी, चंद्र शेखर बहरा, और गुरबारी मेहर जैसे अनेग नेताउं ने, कांधी जी के असयोग आंदोलन और नमक सत्या कांध कभी, लक्ष्मी कांध ने, बंदे उतकल जननी की रचना कर, पूरे प्रदेश में नव उर्चा का संचार किया, भारत छोड़ो आंदोलन का आगास हुआ, तो बरगर जेले के पनी मुरा ग्राम का हर व्यक्ति, अंग्रेजों को भारत से बाहर खदेड ने बढ़ चल बोडीसा की शेर हर मुर्चे पर पैना थे, 1804 में शुरूगवा महायगित, 1947 में जाकर सफ़न हुआ, ख्राम्ति की मशाल से उत्सव के दीप जलाए गए और मैं, मैं तो कल भी प्रकाश्मान था, और आज भी प्रज्वलित हो, अगर देखो, तो अमर जवान जियोती की किसी अगनी शिखा में मेरी लपट भी दिख जाएगी मुझे कभी बुझने न देना, मैं सम्मान हूँ तुम्हारे पूर्वचों का, मैं ताब हूँ देश प्रेम का, मैं देश हूँ अदम में ओडिसा का करें का, मैं ब्रुर्वची वीटोड आपना बहुत भुल लाइती हो तो यह वड़ी बड़ा देखा चानल को सेया अग्या सब्सक्राइब लाइक आप कोमेंट करें जमार अपकोन तो निए आपनों को भल पर है वोते नियात तक है थैंक यू